Hello everyone, the political master में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, CBSE द्वारा एक नई नोटिफिकेशन जारी की गई है और इस नए नोटिफिकेशन में दोस्तों CBSE के इस साल की सबसे बड़ी खबर कहेंगे तो बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, ये CBSE की इस साल की सबसे बिगेस्ट न्यूज़ है। CBSE ने अपने इस नए नोटिफिकेशन में class 10th और class 12th को लेकर एक बहुत बड़ा फैसला लिया है दोस्तों। यानी इस साल 2022 में जो भी विद्यार्थी, जो भी छात्र छात्राएँ class 10th और class 12th एग्ज़ाम देने वाले बोर्ड का, उनके बोर्ड एग्ज़ाम के पैटर्न में बहुत बड़ा बदलाव आया है दोस्तों। अब बदलाव क्या किया गया है इस वीडियो में आपको पता चलेगा। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कर दे, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को दबा दें दोस्तों और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं कि CBSE के ऐसे कौन से दो बड़े बदलाव हैं जो इस सेशन यानी 2022 के सत्र में लागू होंगे। तो सबसे पहले दोस्तों आपको बेसिक जानकारी मैं आपको बता दूं कि इस साल का जो सत्र है उसे दो भागों में बांट दिया गया है। अब वो दो भागों में कैसे बांटा गया है आगे वीडियो में जानते हैं। तो चलिए, अब यहाँ पर दोस्तों दिख रहा है आपको, जैसे यहाँ पर मैंने यहाँ पर फर्स्ट टर्म लिखा है, तो CBSE ने इस साल जो 2022 के एग्ज़ाम होंगे CBSE class 10th और 12th को, उन दोनों क्लासेस के पेपर को दो भागों में बांट दिया गया है। एक को फर्स्ट टर्म में कहा गया, दूसरे को सेकंड टर्म कहा गया। फर्स्ट टर्म का जो पेपर होगा दोस्तों वो कब कंडक्ट करवाया जाएगा, ये लिए जाएंगे नवंबर और दिसंबर के दौरान। अब फर्स्ट टर्म में कितने प्रतिशत सिलेबस आएगा दोस्तों, इसमें 50% सिलेबस आएगा पूरे पेपर में, यानी आप अगर जो भी आपने पढ़ा है 50% इस दौरान वो इस पेपर में पूछे जाएंगे। क्वेश्चन कैसे आएंगे दोस्तों, तो क्वेश्चन जो होंगे वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, यानी एमसीक्यूज आधारित बेस पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब एग्जाम कितने मिनट का होगा, ये एग्जाम दोस्तों 90 मिनट का होगा। अब रही बात सिलेबस की, तो दोस्तों सिलेबस कैसे होंगे, सिलेबस जो है दोस्तों जुलाई के मिड में या जुलाई के एंड में CBSE द्वारा जारी कर दिए जाएंगे कि सिलेबस नवंबर दिसंबर के लिए कितना होगा। ठीक है, अब ये एग्ज़ाम कहाँ होंगे दोस्तों, जो नवंबर और दिसंबर के दौरान फर्स्ट टर्म के एग्ज़ाम होंगे ये हमारे स्कूल में लिए जाएंगे। फॉर एग्जांपल के लिए जैसे आपके, अ, प्री बोर्ड परीक्षा होती थी स्कूल के दौरान, उसी तरह ही आपके परीक्षा स्कूल में लिए जाएंगे, परीक्षा करवाई जाएगी। बट दोस्तों जैसे प्रैक्टिकल में एक्सटर्नल एग्जामिनर हमारे वाइवा लेने के लिए आते हैं, प्रैक्टिकल लेने के लिए आते हैं, ठीक वैसे ही इस एग्ज़ाम के दौरान जो एक्सटर्नल एग्जामिनर यानी दूसरे स्कूल के जो टीचर्स हैं वो आपके स्कूल में आएंगे और आपकी परीक्षा को है ना कंडक्ट करवाएंगे। क्लियर। अब सेकेंड टर्म की बात कर लेते हैं, फिर स्पेशल केस की बात करेंगे कि स्पेशल केस में क्या हो सकता है। तो सेकेंड टर्म की अगर हम बात करें दोस्तों, सेकेंड टर्म का जो एग्ज़ाम होगा वो कब होगा, ये होंगे मार्च और अप्रैल में। और इस मार्च और अप्रैल का सिलेबस क्या होगा, इसको भी दोस्तों जुलाई के मिड टर्म तक CBSE द्वारा जारी कर दिया जाएगा।
अब इस मिड टर्म में कितने प्रतिशत जो है प्रश्न पूछेंगे, तो सिलेबस का जो है पचास प्रतिशत ही दोस्तों इस पेपर में आएगा। और एग्ज़ाम कितने घंटे होगा, एग्ज़ाम जो होंगे दोस्तों वो दो घंटे के लिए जाएंगे। क्वेश्चन कैसे होंगे, तो क्वेश्चन दोस्तों जो है जैसे आप अभी देते आ रहे थे कैसे सब्जेक्टिव बेस पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब क्वेश्चन किस आधार पर पूछे जाएंगे, कैसे क्वेश्चन होंगे वो मैं आपको बता दूं। तो केस बेस्ड क्वेश्चन हो सकते हैं इसमें, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, जैसे आप लगातार करते आ रहे हैं ठीक वैसे ही होंगे, यानी पचास प्रतिशत। अब बात करते हैं दोस्तों स्पेशल केस की। मान लेते हैं दोस्तों कि स्पेशल केस में क्या होता है कि अप्रैल और मार्च के दौरान कोविड नाइन्टीन का जो अतिक्रमण है वो ज़्यादा बढ़ जाता है। अब ऐसी स्थिति में दोस्तों क्या होता है कि सरकार जो है CBSE जो है वो 90 मिनट का जो है पेपर करवा देगी आपका, वो भी एमसीक्यू बेस पर आधारित, जैसे फर्स्ट टर्म पर करवाया जाएगा सरकार के द्वारा, ठीक वैसा ही 90 मिनट या 90 मिनट का जो है एमसीक्यू बेस पर प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे और उसका उत्तर आपको देना होगा। चार में से एक विकल्प पर आपको क्लिक करना होगा। इसी आधार पर जैसे हम कैसे बहुविकल्प जो आधारित होता है, जैसे आपने सीसीपी पेपर में दिया होगा एग्जाम में नाइन्थ और टेंथ क्लास में, ठीक ऐसे ही क्लियर। ठीक है, ये स्पेशल बेस, स्पेशल कब, जब कोविड नाइन्टीन का अतिक्रमण ज़्यादा हो तो, तो ऐसी स्थिति के लिए इस विकल्प का, विकल्प का भी सहारा लिया जा सकता है एमसीक्यू बेस पे। ठीक दोस्तों, ऐसे ही फर्स्ट टर्म के एग्जाम के दौरान अगर मान लेते हैं कि नवंबर दिसंबर में केस ज़्यादा है, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, जो आप क्लास बेस पर एग्ज़ाम दे रहे थे अब वो क्लास बेस ना होकर आपके होम बेस हो जाएगा। और ये होम बेस जो एग्ज़ाम होगा दोस्तों कैसे होगा, वो ऑनलाइन या ऑफलाइन मोड में भी करवाया जा सकता है, जैसी आपकी स्थिति होगी या सरकार की स्थिति जैसी होगी या CBSE जैसा आपको नोटिफिकेशन जारी करेगी। अब मान लेते हैं एक और सिचुएशन दोस्तों कि नवंबर दिसंबर में भी कोरोना की स्थिति विकराल विकराल रूप धारण कर लेती है और स्थिति है कि एग्ज़ाम ना करवाया जाए, ठीक वैसे ही स्थिति अब मार्च और अप्रैल के दौरान भी है। तो ऐसी स्थिति में जो एक सिचुएशन बनती है दोस्तों, इसमें नोटिफिकेशन में ये कहा गया है कि अगर ऐसी स्थिति होती है तो जो ऑनलाइन क्लास के दौरान जो कक्षाएं आयोजित की जाएंगी उसमें जो इंटरनल असेसमेंट होगा, इंटरनल प्रश्न पूछे जाएंगे, उसके आधार पर बच्चों का मूल्यांकन किया जाएगा, उनको नंबर दिए जाएंगे। अब यहाँ पर एक और, यहाँ पर जो चीज़ें हमें जाननी चाहिए दोस्तों कि वेटेज किसका ज़्यादा होगा, फर्स्ट टर्म का वेटेज ज़्यादा होगा या सेकेंड टर्म का वेटेज ज़्यादा होगा। तो अगर दोस्तों नॉर्मल स्थिति रहती है, कोई कोरोना की स्थिति नहीं रहती है, तो जो सेकेंड टर्म का एग्ज़ाम हमारा है जो मार्च और अप्रैल के दौरान लिया जाएगा उसका वेटेज हमारे नंबर में ज़्यादा होगा, हमारे रिजल्ट में ज़्यादा होगा और फर्स्ट टर्म का जो वेटेज वो कम होगा। ये अंडर सिचुएशन निर्भर करता है कि सिचुएशन कैसी है। ठीक है, क्लियर हो गया दोस्तों। तो दोस्तों ये रही आज की पूरी तरह से नोटिफिकेशन। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कर दें, यदि आप हमारे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को जरूर दबा दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें दोस्तों, ताकि इस वीडियो को और भी बच्चे देख सकें और इस नोटिफिकेशन को जान सकें और अपनी तैयारी को और अच्छे से और पुख्ता कर सकें। धन्यवाद।